परदान मंत्ती जी को खुले याम चैलेंज करता हूं मैं कि आप चाचा को भेज़ दो चाहे भतीजा को हाजीपुर में पहुच गए अनुमान को भेज़ दो बानर को भेज़ दो भालू को भेज़ दो चाहे बडा को बामा को भेज़ दो हराएंगे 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 इस बारतिय जंता पार्टी को तो एक भी शिट नहीं मिलेगी अब एक भी सीट नहीं मिलेगे राजकुमार पस्वान जी बढ़ीए आपको बड़ा एलान कर रहे हैं अरे सब मैं कर रहा हूँ ना कि बिहार का पास्वान चिराग पास्वान के कहाने पर भारतिय जंतापाठी को भोट नहीं करें जो भारतिये जनता पाटी नरेंदर मोदी अगर 400 का पार हुआ तो सविधान बदल दिये जाएंगे अगर 400 का पार हुआ तो आरक्षन खत्म कर दिये जाएंगे अगर 400 का पार हुआ तो गरिब सोसित बंचितु का देकार छिन लिए जाएंगे अगर 400 का पार हुआ तो वही 500 बर्स वाला बर्ण वेवस्था अस्थापित की जागी है हाजीपूर के चर्चा में हूँ मैं और हाजीपूर के लिए काम क्या हूँ मैं 10 साल सांसद अगर होता तो हाजीपूर आजे कहां से कहां होता इंजिनियर राजकुमार पस्वान जी बड़ा चेहरा मतलब की आपको बोल सकते हैं चिराग पस्वान डलितों का पस्वानों का है यह उस जगह पर हाजीपूर किस तरह से डिफेंस की जीएगा और किस मुद्दा पर आप लगने जा रहे हैं वापर उतर रहे हैं कि हमारी मुद्दा रही है वो छेत्र की विकास छेत्र की समस्या आम अधी पार्टी के टिकट पे लड़े हारे तो सबसे पहले गंगा से तू पूल के लिए धर्णा परदर्शन किया आज देखिए बनके तैयार हैं काम हुआ ना इस ब्रकार लेकिन आवाज किसका रहा इंजनिर राजकुमार पासों का पांच सिट मिलता है और चिराग पासबान को जमुई को छोड़कर आप हाजीपूर में मिल जाता है और उसके डिफेंस में करते हैं इंजिनियर राजकुमार पासबान जी यह 2019 में डिफेंस किये थे जो आपको तीन थर्ड पोजिसन पर रहे थे राजकुमार जी थर्ड क्या पहले चैनल में मिले स्कार आपको बता दो कि देखे भारतिये जंता पार्टी की गोद में बैठने वाला संग भाजपा के गोद में बैठने वाला मानस पुत्र नाकपूरी संगी दलित दलित विरोधी चिराग पासवान समझे ऐसे निता का समाज में कोई जगह नहीं है और आपको बता दो कि जो इंडिये ने पांच सिटे दिये हैं तो मेरा चिराग पासवान से सिधा सवाल है कि अभी तक तो किसी गरीब दलित को इन्होंने सदन पहुचने नहीं दिया दलित का ही उन्यता है अजया दलित का मतलब आता है तो चिराग पासवान यानि कि उनका परिवार हमेशा रहेगा सदन में परिवार के अलाबा कोई गरीब दलित उसाथ का बेटा नहीं जाएगा सदन में आप लोग यह करना चाहते हैं तो सुन लिजे कि पांस सीटों में जिनके पास 1.5% भोट भी नहीं है ऐसे निता से मैं इतना ही कहूंगा कि इस वार भारतिये जनता पार्टी को तो एक भी सीट नहीं मिलेगी अब एक भी सीट नहीं मिलेगी राजकुमार पास्वान जी बढ़िए आपको बड़ा एलान कर रहे हैं और इसाब मैं कर रहा हू ना कि बिहार का पास्वान चिराग पास्वान के कहने पर भारतिये जनता पाटी को भोट नहीं करेगी क्यों नहीं करेगी कि चिराग पास्वान उस हाथ को मजबूत करने जारे जो भारतिये जनता पाटी नरेंद्र मोदी अगर 400 का पार हुआ तो सविधान बदल दिये जा अगर 400 का पार हुआ तो गरीब सोसित बंचितु का अधिकार छिन लिए जागे। करके कहा दोहजार बारा अप्रेल दोहजार सोला को इस सम्रिद अलितों का अरक्षन छोड़ देना चाहिए चिराग पास उनको पिदा जी ने कहा उनीस और विस के दर्मियान कि कहते हैं गरीब का बेटा दुसाद का बेटा चमार का बेटा मुसर का बेटा हल चला सकता है कियों को सामिल करने की बात कहा अच्छी बात है वह भी मेरा भाई है लेकिन पहले जो बाबा साहब आम मिटकर ने जो सारे बाइस प्रतिस्द आरक्षन दिया दाइरे को बढ़ा के 35-40 प्रतिस्द करने की बात लोगसमा सदर में किजी तो यह चिराग कुमार कैसे डिफेंस क्या करना भाई लडाएं में थे पहले अभी लडाई में हूं भाजीपूर के चर्चा में हूं मैं दस साल सानसद अगर होता तो हाजीपूराज neden कहां से कहां होता नरेंद्र मोदी के जो संसदिये छेतर है वहाँ जितना विकास की गंगा नहीं बही है उससे ज़्यादा हाजीपूर चमक रहा होता कोई टो जपान अज होता इलेक्टोनिक सिटी सहर होता अब आपको पता है पांच करोर रुपया मिलता रहे परतिवर्स तो दस साल में कितना हुआ पचास करोर पचास करोर रुपया कहा गिया जमुई का हाजीपूर का पचीश करोर कहा गिया पांच साल में और यतने सारे मैं मोदी का हनुमान हूँ एक भालू हूँ तो सभी मंतराले का फंड लाईयेगा वीजन रहेगा तम न सर, सोचने की सकती रहेगी तम न तो बोल रहें, चार सो पार होगा और अरच्छन इतना गरीबों के लिए किसी कदम उठाया जाएगा कि भलाई होगा आने बाला समय सुनिए, देश आज गरीब है, भूखा है, नंगा है मैं इसलिए करा हूँ, कि यही नरेंदर मोदी कते हैं, कि आज 85 करोड जनता को 5 किलो आनाज बाट रहा हूँ, यह कितनी सर्म की बात है, और घटिया आनाज बाट रहें यह, बढ़िया रिफाइन आनाज विदेश चला जाता है, चावल, गेहुम, दलहन, दाल, और हमारे स्टेट के 85 करोड आबाम को घटिया नाज किला जाएं, उससे बीमार हो रहें, घेगे की बीमारी हो रही है, पैर में पैरलैसिस मारा, आने वाला पीड़ी, अपंग, और क्यालते हैं, इलाचार पैदा हो रहा है, बीमार पैदा हो रहा है, इससे पहले तो भी नहीं बाठता था, अरे साब, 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 ये कोई नई योजना नहीं लाएं, कॉंग्रेस के भी सरकार में स्वास्त के लिए बहुत अच्छा विवस्ता था, अनाज दी जाती थी, कॉंग्रेस का ही नारा था, गरीब, जो भी हो, इस अम्वानी अडानी को जोला भर के देना है, क्योंकि वो सारा विदेश में जाते हैं प्रधान मंत्री, तो स्रिलंका में, आस्टेलिया में, जर्मनी में, अम्वानी अडानी को टेनर दिलवाते हैं, अच्छार, इंजिनियर राजकुमार पासवान जी, बड़ा चेहरा दलितों का, पस्मानों का है, या उस जगह पर हाजीपूर किस तरह से डिफेंस की जीएगा, और किस मुद्दा पर आप लगने जा रहे हैं, वापर उतर रहे हैं, लेकि हमारे मुद्दा रही है, वो छेत्र की विकास, छेत्र की समस्या, और युवा नौजवान जो समस्या है, समझे, टोला सेविका की समस्या है, आसा बेने की समस्या है, सिक्षकों की समस्या है, समझे, जल जमाव की समस्या है, बहुत सरी समस्या है, अगर जितने हैं तो हो जाए, सुन लिजे पहले, 2014 में हम लोगसमा का चुनाओ, आम अधी पार्टी के टिकट पे लड़ किया आज देखिए बनके तैयार हैं काम हुआ ना मले सरकार लेकिन आवाज किसका रहा इंजिनिर राच्कमार पासों का फिर 2019 में हाजिपुर की जन्ता ने तिसरा पूजिशन दिया तिसरा अस्थान दिया चार पर तिसरा बोट दिया पचासजार के लगवा पचासजार करी तिसरा अस्थान दिया तो पटना मेट्रो से ज़ी जर जगा किसी इसमें ना कोई भी बड़े मंत्री कोई भी विधाय का देन नहीं है और हाजीपुर जब मैट्रो सिटी होगा वहां के युवान नौजवान को रोजगार मिलेगा और सुने जिला का हाजीपुर में 5000 वाला सुपर एस्पेशिस होस्पिटल बनाऊंगा इसलिए उत्तर बिहार के जो बाइस जिले हैं वहां से जो पठना आते हैं उनको ठकता है यहां का माफिया लोग उसको रोकेंगे ए टुजे डिलाइस के लिए बैसाली जिला में हाजीपुर में वह भी बोलते हैं कि हम भी एक करेंगे दस साल तो किया नहीं अब दस साल का दस को कारितों दे मुल्यांकर करवा दिजिए गिनवा दिजिए हम राजनिती छोड़ देंगे अनार्ज दिए उई बाला योज़ना दिए यह सब सारे तो दो सरकार हाजीपुर में कितना योज़ना आया अब सुपतिकुमार पारज जी बिकलांक से भवन मांगा तो भवन बनाने के लिए जमीन मांगने लगे किनवा पारज जी रोजगार मिला लगाए तो जो उनका परिकर्मा करता था उसी को रोजगार दे दिया नौकरी दे दिया क्या और कोई गरीब दुसात का बेटा नहीं था और कोई गरीब का बेटा नहीं था तो इस तरह से यह लोगों ने समाज को ठका जमात को ठका और प चाचै को बेदो भतिजा को हाजी पुत पांच बांड को बेदो बालु को बेतो चाहे बडरा को अब को पेदो हैं भांगे भांगे इस दहलेत इस दसस्त कूमार के साथ झाल बाट कर दो दो